हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नई सीरीज़ लेके आई हूँ जिसमें मैं घटना चक्र जो punravlokan है उसका itihas का जो हल प्रश्न पत्र है वो आपको सॉल्व कराऊंगी। इसमें करीब पाँच हज़ार छः हज़ार समथिंग क्वेश्चन है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। यूपीएससी प्रीलिम्स का नोटिफिकेशन आ चुका है तो उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, itihas यहाँ से बाहर नहीं जाता है। हर क्वेश्चन, हर topic wise, chapter wise cover किया गया है इस बुक में। तो मैं क्या करूँगी, इस पूरी बुक को ही आपके लिए सॉल्व कराने कराऊंगी। इसको आप क्या है कि अगर आप जैसे पढ़ नहीं पाते हैं तो आप मेरी ऑडियो ही सुनेंगे एक से दो बार, तो आपको वो क्वेश्चंस जो है पूरी तरह से याद हो जाएंगे। हम थोड़े थोड़े क्वेश्चन करके बनाएंगे। आज तो मैं थोड़ा सा छोटा वीडियो लेके आई हूँ, इसका रिस्पांस अच्छा मिलने पर मैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा करीब सौ से दो सौ क्वेश्चन एक दिन में लाऊंगी, जिससे हमारे सभी सब्जेक्ट, अभी itihas ली हूँ, फिर हम भूगोल के कर देंगे, इसके बाद हम इसके प्रैक्टिस सेट लगा लेंगे, तो हमारा जो हिस्ट्री है वो बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा। अब देखिए, हमारा जो हिस्ट्री है वो पाषाण काल से स्टार्ट होती है, पत्थरों का समय। तो हम सबसे इसके जो क्वेश्चन रहेंगे स्टार्टिंग के वो पाषाण काल से ही, क्योंकि प्राचीन itihas, प्राचीन itihas से भी पुराना जो है पुरातात्विक काल, उस समय जो पाषाण काल था, पुरा पाषाण काल, नव पाषाण काल, तो ये इस, इन सभी के जो क्वेश्चन थे वो अभी इस समय आएंगे। इसके बाद यहाँ पे पूरा दिया हुआ है कि किस सन में कौन सा पेपर आया था। तो पहला क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्रूस फुट थे कौन थे? रॉबर्ट ब्रूस फुट थे क्या थे? रॉबर्ट ब्रूस फुट भूगर्भ वैज्ञानिक थे, पुरातत्वविद थे, बुना पुरावनस्पति शास्त्री थे या इतिहासकार थे? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट जो थे वो भूगर्भ वैज्ञानिक भी थे और पुरातत्वविद थे। भूगर्भ से संबंधित जितनी भी जानकारी वो भी देते थे और पुरातत्वविद भी थे। पुरानी जितनी भी चीज़ें हैं, आर्किटेक्चर से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं उनकी जानकारी देते थे। तो हम क्या याद करेंगे, रॉबर्ट ब्रूस फुट एक भूगर्भ वैज्ञानिक और एक पुरातत्वविद थे। इससे संबंधित क्या है हम पढ़ लेते हैं। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिया के, ब्रिटानिका के अनुसार रॉबर्ट ब्रूस फुट ब्रिटिश भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। जियोलॉजिकल सर्वे से संबंध रॉबर्ट ब्रूस फुटे ने अठारह सौ तिरसठ में भारत में पाषाणकालीन बस्तियों के अन्वेषण की शुरुआत की। कभी स्टार्ट की इनने? अठारह सौ तिरसठ में। ये सन भी याद रखिएगा, कब स्टार्ट की? अठारह सौ तिरसठ में स्टार्ट की। तो चलिए आप सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री के अनुसार पाषाण, कांस्य और लोह युग का त्रियुगीय विभाजन किसने किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपीपीएससी प्री दो हज़ार दस में आया था ये।
तो कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य और लोह को, अब ये भी क्वेश्चन पहले यही बन जाता है, किस संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य और लोह युग का विभाजन हुआ तो कोपेनहेगन की हुआ। किसने किया? थॉमसन ने, लुबाक ने, टेलर ने या चाइल्ड ने? तो थॉमसन ने किया। कोपेनहेगन सामग्री की, संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य और लोह युग का <coughs> त्रियुगी विभाजन किसने किया? थॉमसन ने किया। डेनमार्क में है ये कोपेनहेगन संग्रहालय की कैपिटल है ये की सामग्री के आधार पर पाषाण कांस्य और लोह युग का त्रियुगी विभाजन 1820 में पुरातात्विक क्रिश्चियन थॉमसन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का आरंभ कब हुआ? निचले पूर्व पाषाण काल में, मध्य पूर्व पाषाण काल में, ऊपरी पाषाण काल में या मध्य पाषाण काल में? तो जो पशुपालन का जो हम प्रारंभ हुआ था वो मध्य पाषाण काल में आरंभ हुआ था। पशुपालन कब आरंभ हुआ था? तो जो पशुपालन हुआ था वो मध्य पाषाण काल में आरंभ हुआ था। इससे संबंधित क्वेश्चन देखते हैं। मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं। ऐसे पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़, होशंगाबाद मध्य प्रदेश में है जो, तथा बागौर जो राजस्थान के भीलवाड़ा में मिले हैं। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन मध्य प्रदेश पीएससी में आ सकता है कि जो मध्य पाषाण काल पशुपालन के साक्ष्य मध्य प्रदेश से कहाँ से मिले हैं? तो मध्य प्रदेश के होशंगाबाद से आदमगढ़ से ये मिले हैं और राजस्थान के भीलवाड़ा से मिले हैं जो कि बागौर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो देखिए अभी हमने पढ़ा है कि आदमगढ़ से मिले हैं। ये यूपीएस यूपीपीसीएस स्पेशल परीक्षा जो हुई थी 2008 उसमें आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? चोपनी मांडो से, काकोरिया से, महदहा से या सराहा सराय नाहर राय से? तो किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए हैं महदहा से। हड्डी के उपकरण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? महदहा से हुए हैं। महदहा जो है वो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में है। महदहा कहाँ है? उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में है। यहीं से बड़ी मात्रा में हड्डी सींग बने हुए हैं। जी आर शर्मा महदहा में तीन क्षेत्रों का उल्लेख किया है, जो झील क्षेत्र है, बूचड़खाना और कब्रिस्तान निवास क्षेत्र में बटा हुआ है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी यूपीएससी का क्वेश्चन है ये कि महदहा में तीन क्षेत्रों का उल्लेख किया गया है जी आर शर्मा ने, जो कि झील क्षेत्र है, एक बूचड़खाना है और एक कब्रिस्तान है। बूचड़खाना संकुल क्षेत्र से हड्डी और सींग आभूषण बड़े पैमाने पर पाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट को, हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल में कहाँ से मिले हैं? हमने अभी अभी पढ़ा है, महादहा से मिले हैं। सराय नाहर, लेखैया, महादहा, चोपनी, मांडो। तो हड्डी से बने जो आभूषण हैं वो महादहा से मिले हैं। महादहा कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है।
नेक्स्ट है, एक कब्र से तीन कंकाल कहाँ से मिले? एक कब्र है और एक ही कब्र से एक साथ दफना दिया जाता था, तो एक कब्र से तीन का मानव कंकाल कहाँ निकले हैं? सराय नाहर से, दमदमा से, महदहा से या लंगनाथ से? तो एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल जो निकले हैं वो निकले हैं आपके दमदमा से। एक ही कब्र से मानव कंकाल कहाँ से निकले हैं? दमदमा। याद रखिए, दमा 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 दबा के एक तीन तीन कंकाल रख दी है, ऐसे करके रिलेट करके याद रख कर लीजिएगा। तो एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल कहाँ से निकले हैं? दमदमा से निकले हैं। नेक्स्ट है, खाद्यान्नों की कृषि सबसे पहले कब आरंभ हुई? मध्य पाषाण काल में नहीं हुई, पुरापाषाण काल में भी नहीं और प्रोटो इतिहास बिल्कुल नहीं हुई। तो कब हुई थी खाद्यान्नों की कृषि, खाने वाले अनाजों की कृषि? तो ये हुई थी नवपाषाण काल में। कब हुई थी? नवपाषाण काल में। और ये कब आया था? यूपीपीएससी मेंस का 2005 का ये क्वेश्चन है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं हम। खाद्यान्नों का उत्पादन सबसे पहले नवपाषाण काल में आरंभ हुआ। यही वह समय था जब मनुष्य कृषि कर्म से परिचित हुआ। नवपाषाण काल में ही जौ और गेहूं की वन्य किस्म की खेती के योग्य बनाया गया। इसमें कृषि जन्य गेहूं का उद्भव हुआ। भारतीय उपमहाद्वीप में कोल्डिहवा तथा मेहरगढ़ दो नवपाषाणिक ग्राम बस्तियां थीं जहां से गेहूं और चावल के प्रमाण मिले हैं। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला? भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला? नीलगिरी पहाड़ी, शिवालिक पहाड़ी, नल्लामला पहाड़ी, नर्मदा घाटी। तो ना ये शिवालिक पहाड़ी से मिला जो कि हिमालय का हिस्सा है, ना ये नीलगिरी का पहाड़ से मिला जो प्रायद्वीपीय पठार है, डोडाबेट्टा चोटियाँ हैं, ना ये नल्लामाला तमिलनाडु की पहाड़ियाँ। लेकिन ये जो मिला है भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी जो कि हमने पढ़ा है अभी होशंगाबाद साइड में, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में मिला। इसकी खोज उन्नीस सौ बयासी में की गई। अब है भारत द्वारा जो भारत मानव द्वारा प्रयुक्त पहला अनाज कौन सा था? मानव द्वारा प्रयुक्त तो कौन सा अनाज था? गेहूं था, चावल था, जौ था या बाजरा था? तो था जौ। मानव द्वारा सबसे पहले जो प्रयोग किया गया अनाज था वो जौ था। कौन सा था? मानव द्वारा सबसे पहले जो अनाज यूज किया गया वो कौन सा था? जौ था। याद रखिएगा। इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। आधुनिक मानव ने समाज द्वारा मुख्य रूप से आठ खान आठ आठ खानों अनाजों का उपयोग किया गया है। याद रखिएगा आधुनिक मानव। जौ, गेहूं, चावल, बाजरा, सोरघम, राई और जई। अनाजों के पौधे विभिन्न क्षेत्रों में जंगली घास के रूप में विद्यमान थे, जिन्हें बीजों के रूप में मानव ने उगाया, अलग अलग क्षेत्र में उगाया। वैश्विक रूप से देखा जाए तो जौ जिसे बार्ले बोलते हैं, आठ हजार ईसा पूर्व के निकट पूर्व मानव द्वारा उगाया गया। बाद में इन्हीं क्षेत्रों में आसपास गेहूं जो उगाया गया। चावल तीसरा खाद्य अनाज है जिसे मानव ने लगभग सात हजार ईस्वी के आसपास चीन के यांगची नदी घाटी में उगाया। मक्का मध्य और दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र में लगभग छह हजार ईसा पूर्व में उगाया गया। इसका प्रथम क्षेत्र मैक्सिको में पाया गया साक्ष्य। याद रखिए, क्वेश्चन आ सकता है कि मक्का का जो प्रथम साक्ष्य वो कहाँ था? तो वो मैक्सिको में था। बाजरा पचपन सौ ईसा पूर्व चीन में, सोरघम पाँच हज़ार ईसा पूर्व पूर्वी अफ्रीका में, राई पाँच हज़ार ईसा पूर्व में दक्षिण पूर्व एशिया में, जई तेईस सौ ईसा पूर्व में यूरोप में सबसे पहले मानव द्वारा उगाया गया। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं रात तक आपके लिए लेके आती हूँ, तब तक के लिए आप मेरे चैनल को फॉलो करते रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा। अगर रिस्पॉन्स इसका अच्छा हुआ तो साथ साथ मैं इतिहास के साथ साथ भूगोल भी स्टार्ट कर दूंगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे जुड़े। Okay friends, thank you.